हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग साइंस के chapter eight cell structure and function functions को पढ़ रहे हैं और इस चैप्टर में अभी तक हम लोगों ने cell the basic unit of life and discovery of the cell ये दो टॉपिक को कवर कर लिया था। आज के वीडियो में हम लोग cell organisation of cells in organism यानी प्राणियों में सेल के ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे, संगठन के बारे में, कोशिका के संगठन के बारे में पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि इस धरती पे जितने भी जीव हैं, जीवन है, वो सभी सेल से कंपोज्ड हैं, सेल से बने हुए हैं। I agree करते हो ना कि सभी Organism जो है वो किससे बने हुए हैं? सेल से बने हुए हैं, कोशिका से बने हुए हैं। अब जो सब, जो सेल्स आप देखोगे कि all the cell that are similar, अब ये जितने भी सेल होते हैं कुछ न कुछ तो भिन्नता होती होगी। तो जो सेल शेप में, साइज़ में, फंक्शन में जो सेम होते हैं, ठीक है ना, सिमिलर होते हैं, वो ग्रुप बना करके एक टिश्यू का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं? टिश्यू का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो आप ये जान गए कि जितने भी लिविंग Organism हैं वो सेल से बने होते हैं और जो सेल सिमिलर टाइप के होते हैं, एक प्रकार के होते हैं, शेप में एक प्रकार के होते हैं, साइज़ में एक प्रकार के होते हैं और फंक्शन में भी एक प्रकार के होते हैं, वो मिल करके ग्रुप बना करके टिश्यू का निर्माण करते हैं। तो सेल से क्या बना? टिश्यू बना। अब ये जो टिश्यू होता है वो क्या हुआ? टिश्यू जो हुआ वो is a group of similar cells, एक समान प्रकार के सेलों का एक समूह हुआ, परफॉर्मिंग ए स्पेसिफिक फंक्शन, जो एक ही विशेष प्रकार का फंक्शन करता है। एग्जाम्पल के लिए आप नर्व टिश्यू ले लो, मसल टिश्यू ले लो, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? टिश्यू के एग्जाम्पल हैं। ठीक है बच्चों, तो इतना हम लोग समझ गए सेल के ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कि जो है लिविंग बॉडी होती है वो सेल से निर्मित होती है और जो सेल होते हैं, जो सिमिलर टाइप के सेल होते हैं साइज, शेप और फंक्शन में, वो मिलकर टिश्यू बनाते हैं और टिश्यू जो है वो सिमिलर सेल का एक ग्रुप होता है जो स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करता है। एग्जाम्पल के लिए हम लोग टिश्यू के बारे में पढ़ा कि नर्व टिश्यू और मसल टिश्यू। अब आइए आगे देखते हैं कि क्या होता है। बच्चों, अब ये जो टिश्यू होते हैं वो एक या एक से ज़्यादा टिश्यू मिल करके जो मिल करके क्या बनाते हैं, एक ऑर्गन बनाते हैं। ठीक है, क्या बनाते हैं? ऑर्गन बनाते हैं। अब ये जो ऑर्गन होते हैं ना, वो हमें अपनी नेकेड आई से, खुली आंखों से दिखाई देते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप ऑर्गन में देख सकते हो हार्ट को, दिल को, है ना, स्टमक को, ब्रेन को, ये सब क्या है? ये सब ऑर्गन्स होते हैं जो किससे बने होते हैं? एक या एक से ज़्यादा टिश्यू के बने होते हैं। और टिश्यू किससे बने होते हैं? सिमिलर टाइप के सेल से बने होते हैं। समझ में आया ना? अच्छा, अब ये सभी जो भी आप ऑर्गन ऑर्गन देख रहे हो ये आपको एनिमल्स में दिखाई देते हैं। ठीक है, इसी तरह से पौधों में आप देखोगे तो जो रूट होते हैं, स्टेम होते हैं, लीव्स होते हैं, ठीक है, जो पौधों में पाए जाते हैं वो सब भी क्या होते हैं, सेलुलर स्ट्रक्चर होते हैं। ठीक है, समझ में आया ना। अच्छा, अब आप देखोगे usually a number of organ work together to perform a specific function. अब ये जो ऑर्गन है अलग अलग टाइप के, ये क्या करते हैं, मिल करके कोई स्पेसिफिक फंक्शन, कई सारे ऑर्गन मिल करके स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करते हैं, कोई विशेष कार्य करते हैं। ये जो कलेक्शन ऑफ ऑर्गन होता है जो किसी पर्टिकुलर फंक्शन को काम करते हैं, उनको हम ऑर्गन सिस्टम मिल करके क्या बनाते हैं, ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं। ठीक है, अब ये जो ऑर्गन सिस्टम होते हैं ये जो है कई तरह के ऑर्गन सिस्टम होते हैं, मिल करके क्या करते हैं, अलग-अलग काम करते हैं। ठीक है, आइए जानते हैं कि कौन-कौन से अलग-अलग जो ऑर्गन हैं वो मिल करके क्या काम करते हैं। ठीक है, आप बना इसका एग्जांपल ले सकते हो, जैसे कि आपका डाइजेस्टिव सिस्टम है, है ना, आपका स्टमक हो गया, आपका एलिमेंट्री कैनाल हो गया, आपका इंटेस्टाइन हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, है ना, माउथ, है ना, आपका जो है फेरेनेक्स, ठीक है, आपका सॉरी लैरेनेक्स, ठीक है ना, ये सब मिल करके जो है एनस और भी हाँ लीवर, पैंक्रियाज, ये सब मिलकर क्या बनाते हैं, डाइजेस्टिव। ये सारे ऑर्गन होते हैं और किसी स्पेसिफिक काम को कर रहे हैं, भोजन को पचाने का, तो ये क्या करते हैं, मिल करके एक सिस्टम बनाते हैं जो किसी स्पेसिफिक काम को करने के लिए, तो इनको हम ऑर्गन सिस्टम कहते हैं। तो आइए ये टेबल के माध्यम से समझते हैं कि एनिमल्स में और पौधों में जो ऑर्गन होते हैं, कौन से ऑर्गन होते हैं और जो है ये क्या काम करते हैं। जैसे आप देखोगे पहला है मूवमेंट एंड ग्रोथ। ठीक है, पौधों में और जानवरों में जो मूवमेंट और ग्रोथ होता है वो जो किसके द्वारा होता है, मसल्स के द्वारा, स्केलेटन सिस्टम के द्वारा और डाइजेस्टिव सिस्टम के द्वारा होता है। अब ये जो ऑर्गन होते हैं इनका काम क्या होता है, ये मसल, स्केलेटन सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम, ये क्या करते हैं, सभी जीवित प्राणियों को मूव करने में, ठीक है, और साइज़ में बढ़ने में मदद करते हैं। पौधों में भी, ठीक है, ये मूव तो नहीं करते, ठीक है, plants as a whole do not move xylem and phloem, ये मूव तो नहीं करते, लेकिन जो पानी का जाइलम और फ्लोएम के द्वारा जो पानी आता है, भोजन इधर से उधर जाता है, उस काम में मदद करते हैं। ठीक है, इसी तरह से आप देखो दूसरा प्रोसेस है रिप्रोडक्शन का। ठीक है, इसको रिप्रोडक्टिव सिस्टम परफॉर्म करता है। अच्छा, एनिमल में रिप्रोडक्टिव सिस्टम परफॉर्म करता है, जबकि पौधों में फ्लावर परफॉर्म करता है। इसमें क्या होता है, producing living being of the same kind, एक प्रकार के जीवों का प्रोड्यूसिंग होता है। ठीक है, इसी तरह से अलग-अलग ऑर्गन जो है वो अलग-अलग तरह के काम करते हैं। ठीक है, और उनका अलग-अलग प्रोसेस होता है और पौधों में कुछ और और एनिमल में कुछ और काम होता है। ठीक है प्यारे बच्चों, अब आइए देखते हैं इसकी समरी क्या हुई। प्यारे बच्चों, अब जैसा कि आपने जाना कि हर लिविंग बॉडी जो है सेल से बना होता है। सिमिलर टाइप के सेल मिल करके टिश्यू बनाते हैं, टिश्यू एक या एक से ज़्यादा टिश्यू मिलकर ऑर्गन बनाते हैं और ये ऑर्गन मिल करके ऑर्गेनिक्स ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं। ठीक है, अब ये जो अलग-अलग ऑर्गन सिस्टम होते हैं, ठीक है, ये आपस में क्या करते हैं, एक Organism का निर्माण करते हैं। जैसे हमारे बॉडी में कई तरह के ऑर्गन सिस्टम हैं, जैसे respiratory organ system, skeleton organ skeleton system है ना, सर्कुलेटरी सिस्टम है ना, मसल सिस्टम, नर्वस सिस्टम, कितने सारे सिस्टम हैं। ये सारे सिस्टम मिल करके एक Organism का निर्माण करते हैं। ठीक है, और ये जो जितने भी मैंने आपको ऑर्गन सिस्टम बनाए बताए, ये सारे सिस्टम अलग-अलग ऑर्गन के बने होते हैं और ये ऑर्गन टिश्यू के बने होते हैं और टिश्यू सेल से बने होते हैं। तो इनका स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट क्या हुआ, सेल हुआ। ठीक है, आप ये तस्वीर के माध्यम से भी देख सकते हो, एक सेल से टिश्यू बना, टिश्यू से देखो ऑर्गन बन रहा है, अब ऑर्गन से पूरा एक सिस्टम बन रहा है, डाइजेस्टिव सिस्टम बना। ठीक है, और उसके बाद उससे पूरा क्या हुआ, एक Organism, एक प्राणी का निर्माण हुआ। तो प्यारे बच्चों, यही होता है किसी भी Organism में सेल, किसी भी Organism में, किसी भी प्राणी में सेल का ऑर्गेनाइजेशन यानी कोशिका का संगठन। अब ये जितने भी ऑर्गन ऑर्गेनिक सिस्टम है, ऑर्गन सिस्टम है, ये ऑर्गन से बने हैं और ऑर्गन टिश्यू टिश्यू सेल से। ठीक है, अब तो एक्चुअली में देखा जाए तो सभी टिश्यू तो हैं, सेल ही तो हैं, और ये सेल का पूरा एक संगठन ही तो है। तो इसी यही Organism में सेल का ऑर्गेनाइजेशन के बारे में हमने आज के वीडियो में पढ़ा। I hope आप लोग इसको अच्छे से समझ पाए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सेल नंबर, सेल साइज और सेल शेप के आधार पे Organism के क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।